वोजी नियूस पर आपको लगतार बड़ी खबर दे रहे हैं। यूकरेन से बाचीत के लिए रूस के राश्पती व्लादिमेर पुतिन ने बड़ी शर्त रखी है। वो कह रहे हैं जो मौझूदा प्लिटिकल लीडर्शिप है उसे हटना होगा अगर यूकरेन रूस के साथ बाचीत के टेबल पर आना चाहता है। को बताया था उन्होंने ये कहा था कि यूकरेन के राश्पती दरसल पुपेट हैं यूनाइटेट सेट्स अफ अमेरिका और पश्रमी देशों के हाथों में और बड़ी बात यहीं कही जा रही थी कि रशिया जो चाहता है उसमें एक बड़ी बात होगी ये रेजीम चेंज जो रूसी तरफ इशारा करते हुए रूस के राश्पती व्लादेमिर पुतिन जिसमें वो सेना से कह रहा है कि कंट्रोल, सत्ता, मिलिटरी अपने हाथ में ले ले यूकरेन में और पुलिटिकल लीडर्शिप साइट हो जाए तो एक तरफ यूरोप में यूकरेन के अंदर रूस के सैनिक आगे बढ़ते हुए और ये कहना चाहिए तेजी से आगे बढ़ते हुए महीं दूसरी तरफ एशिया में इसके साइड इफेक्स दिखने लगे हैं चीन ने ताइवान के एस पेस में फिर से गुस्पैट की कोशिश की और ये आशंका अब जाहिरी है कि रू रूस से दोस्ती बढ़ा रहा चीन क्या ताइवान पर पुतिन वाला फोमुला तो नहीं लगा देगा वही ताइवान ने रूस के खिलाफ दुनिया के पतिबंदों के साथ वो खड़ा हुआ है यूकरेन के साथ और ताइवान के राश्पती ने साफ कहा कि उनकी मिलिटरी देष्की रखेकली तायाव प्लाओ जट हो बादे वाद वाद वे खो बेख बुद्ट उन्हार वड़ा ostr पार ऊचिझा बाद वोड़ाद ब्लाओ भी ऑ Lord वोड़ान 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 यूकरेन पर फुतिन मिसाईले और वम बरसा रहे है। हालात इतने खराब हैं कि यूकरेन की सलकों पर यूकरेन के सैनेकी भागते नजर आ रहे हैं। यूकरेन के लोग खौफ में, पता नहीं किस दिशा से मिसाईल आ जाया। इसे लिए उनकी जिंदगी अंडर ग्राउंड बंकरों में कट रही है दुनिया रूस के खिलाफ है यूक्रेन के लोगों की हालत देखकर दुनिया की आँखों में आसू है लेकिन चीन के राश्रपती शी जिन पिंग की आँखों में चमक है और वो इस जंग में खुलकर रूस का साथ दे रहे हैं क्योंकि जो कुछ पुतिन यूक्रेन में कर रहे हैं जिस तरह से कर रहे हैं उसी पॉर्बूले का इस्तेमाल शी जिन पिंग ताइवान पर भी कर सकते हैं इस बात की आशंका इसलिए भी पड़ गई है क्योंकि एक तरफ रूस के विमान यूक्रेन के उपर मंड़ा रहे थे दूसरी तरफ चीन के लडाको विमानों ने फिर से ताइवान के आस्मान में अपनी हदें पाड़ चीन के नौ लडाको विमानों ने एक बार फिर से ताइवान के एरिस्पेस का उलंगन किया है साफ है यूक्रेन का हाल इस वक्त ताइवान भी देख रहा है क्योंकि चीन के खिलाब उसे भी अमेरीका से ही मदद की उमीद है और यूक्रेन के राश्वपती जेलेंस्की का हाल देखकर वो भी चीन और रूस्की दोस्ती से शशंकित हो रहा हो जेलेंस्की अगर बोल रहे हैं कि सभी देश रूस से डरते हैं तो उसमें अमेरीका भी शामिल जिसने यूक्रेन की मदद का वादा किया था और आज के दोर में रूस से कम ताक पर तो चीन भी नहीं चीनी राश्रपती शी जिन पिंग ने विशले साल अक्टूबर में घोश्टा की थी कि वो ताइवान को अपने देश के साथ मिलाने का सपना जल्द पूरा करें इसके बाद से ही चीन अक्सर ताइवान को डराने के लिए अपने फाइटर जेट्स उसकी सीमा में उडाता रहता है पिछले एक साल में 900 से ज्यादा बार चीन के लड़ाको विमान ताइवान के एर स्पेस में दाखिल हुए आशंका जाहिर की जा रही है कहीं है चीन की वायुसेना का युद्धा भ्यास तो नहीं है वैसे जिन्पिंग इस वक्त अमेरिका की ताकत और तेवरों को भी तॉल रहे होंगे क्योंकि यूक्रेन के लिए अमेरिका अगर सीधे रूस से नहीं भिड़ा तो क्या ताइवान के लिए चीन के राके में चीन से टक्कर लेने की सोचेगा ताइवान और यूक्रेन में चीन कहता है नहीं यूक्रेन तो अलग है वो तो कंट्री था पर ताइवान तो मेरा हिस्सा ही है तो ये कंपारिजन मत करो चाइना ये कहता है बट फिर भी example तो यही है ना कि एक देश अपनी military might से लेकर के एक दूसरे देश को total dominate कर दे तो चीन के होसले बढ़ेंगे बट तैवान की military power जादा है तो तैवान को चाइना को dominate करना इतना असान नहीं रहेगा military करने को कर भी सकता है पर तैवान को तो चाइना isolate करेगा ब्लॉकेड करेगा नेवल ब्लॉकेड उस तरह से करेगा इधर यूक्रेन में जो कुछ हो रहा है उस पर तैवान की भी पूरी नजर है तैवान चीन और रूस की बढ़ती दोस्ती पर भी नजर बनाए हुए है क्योंकि रूस की राश्वपती व्लादिमिर पुदिन अपने चीन दोरे में वन चाइना पॉलिसी का समर्थन करके आए है यानि तैवान को चीन का हिस्सा मान करा है यही वज़े है यूक्रेन का हाल देखने के बाद तैवान की राश्वपती साई इंग्वेन ने साफ साफ कहा कि उनकी मिलिक्री देश की रक्षा के लिए तैयार है इसके अलावत तैवान भी रूस के खिलाफ लगाए गए दुनिया के प्रतिबंधों के साथ खड़ा है इस उम्मीद के साथ कि जब चीन तैवान पर अटेक करेगा तो दुनिया उसके साथ भी खड़ी होगी लेकिन एक बहुत बड़ी सच्चा ये भी है कि यूक्रेन और तैवान के स्थिती में काफी अंतर है और दोनों देशों से अमेरिका के रिष्टे में लिए अमेरिका और तैवान के बीच रक्षा समझोता है अमेरिकी कॉंग्रेस ने इसके लिए 1989 में प्रस्ताओ भी पारित किया था तब से लेकर आज तक अमेरिका तैवान का मददगार बना हुआ है अमेरिका तैवान को हथियार भी मोहिया कराता है इसके रावा ताइवान दुनिया में व्यापार का बड़ा केंद्र भी है यही वज़ा है अमेरिका भी ताइवान को इतनी आसानी से अपने हाथ से नहीं जाने देगा वहीं जापान भी ताइवान के मुद्दे पर चीन के खिलाफ जरूर खड़ा हो लेकिन अगर यूक्रेन मसले पर अमेरिका रूस के साथ उल्जा और चीन ने ताइवान पर बड़ा दाउं चला तो इस वक्त अमेरिका या नाटो के लिए एक साथ यूरोप और एशिया में दो गंभीर मुद्दों को सुल्जाना मुश्किल हो सकता है इसके अरावा रूस और चीन का साथ हाना बड़ वार जैसी इस्थिती भी बना सकता है विरो रिपोर्ट जीमीड़ और इस वक्त रूस का एक और बड़ा बयान आपको बता रहे हैं गुरिल्ला वार लड़ रहा है युक्रेन ये रूस कह रहा है साथ ही का 25 से 30 सैनिकों का ग्रूप लड़ रहा है लड़ाई रूस द्वारा ये कहा रहा है कि गुरिल्ला वार लड़ रहा है युक्रेन और 25 से 30 सैनिकों का ग्रूप ये लड़ाई लड़ रहा है रुस की तरफ से ये दावा किया गया है, उसने एक हजार से जादा रुसी सैरिक मारे है, रुष्या ये कह रहा है कि उसने दोसों से जादा रुष्यानियन सैनिकों को मारा है, और इस सब के बीच गुरिला वार की बात कर रहा है रशिया दावा कर रहा है कि गुरिला वार लड़ रहा है उक्रेन